प्लस में चल रहा था टेंपरेचर तो आज फिर से माइनस 27 हो चुका है तो पुराने याद आगे जो मेरी वीडियो शुरू से देख रहे थे उनको तो पता है अभी पिछले मतलब दिसंबर में एक मन्त माइनस 40 तक रहा था तो क्या हाल थी सबकी तो फिर से आज बहुत जादी ठंड है आप मेरे आगे पीछे देख सकते हो सभी तरफ सनो ही सनो है चलो कोई बात है जा फिर अपने किसी भी आरदोस्तिक मतलब कहीं से भी उसको जो इंफरमेशन मिलती है न उसके दिमाग में सरफ दो ही कॉलेजिस डाले जाते हैं सेट और बो वैली और उसको पता जलता है भी बो वैली ईजी है सेट तोड़ा टफ है पर सेट की रेपूटिशन जादा है as compared to बो वैली तो इसी चक्र में लोग confused हो जाते हैं फिर उनको पता नहीं चलता भी कौन सा कॉलेज ले फिर वो गलत कॉलेज चूस कर लेते हैं और बाद में यहां पर आकर उनको प्रावलम आती है और चेंज करते हैं तो इसलिए मैं आज आपको सेट के बारे में सारा क्या बोल रहा है मतलब की साथ साथ में काम करके फीस निकल जाती है जा नहीं तो सारा कुछ जो जो भी आपको पता होना चाहिए सेट के बारे में मैं सब कुछ आपको बताऊंगा बो वैली में तो मैं पढ़ता नहीं इसलिए मैं उसका नहीं बताऊंगा आपको पर सेट मे पढ़ते पढ़ते मेरे को आप लगा लो 7-8 मीने हो चुके हैं मेरा 3rd semester है तो मैं आपको बहुत अच्छे से बता सकता हूँ एंड वीडियो पूरी देखना अगर आप मैं इंटेक्स या सब्तंबर इंटेक्स के लिए अपलाई करना जाते हो सेट में क्योंकि आपको यह चीज़ें जरूर पता होनी चाहिए सेट चूस करने से पहले क्योंकि यह कोई ऐसा वैसा कॉलेज नहीं है जो आप मुह ठाक है ऐसे चूस कर लो आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए तो बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं लेकिन आगे बढ़ चलो हुण मैं आगया अंदर हुण अपत तसली नाल बैके गल करते हैं तो अनू दस दा मैं फेप पंजाबी चुरू हो गया या चलो वीडियो आज दी हिंदी देवेची होगी सारी तो बेसिकली आज की वीडियो हिंदी में होगी क्योंकि सेट में अकेले पंजाब से लोग नहीं आएंगे बाकी पूरे इंडिया से जिनको आना है तो उनको एजीली समझ आ जाजाए मैं क्या बोल रहा हूँ इसलिए आज की वीडियो हिंदी में होगी अब आप को हम बताता हूँ तो देखो भी कैलगरी में बेसिकली फेमस कॉलेजिस हैं बोल वैली और सेट ठीक है तो अगर आपको सेट में आना है अगर आप मैं इंटेक तो मेरे साब से पॉसिवल नहीं होगा सप्तमबर इंटेक के लिए अगर आपको सेट चूज करना है कितनी पढ़ाई है क्या है क्या सीन है तो आप से जगा पर आयो तो मैं सेट में पढ़ता हूँ मेरे को थर्ड समेस्टर है सेट में पढ़ते पढ़ते साथ आठ मन्त से मेरी क्लास चल रही है तो मैं आपको बताऊंगा भी देखो अगर तो आपको पढ़ने आना है वैसे त तो आना तो सबको पढ़ने ही है, study visa ही है सबका, पर मैं real वाला पढ़ना बूल रहा हूँ, क्योंकि set में क्या है, जो बाकी courses हैं सारे, आप लगा लो IT का, आप लगा लो business का, architecture का, मैंने सब, जितने भी मेरे दोस्त हैं उन सब courses में, तो 5 दिन सबकी classes है, ठीक है, तो अभी तो online चल रही है, क्योंकि college बंद है, तो 5 दिन उनकी class है, अब आप पूछो के भी class कितने time की होती है, तो class कोई fix नहीं है, कभी class होती है, उनकी 8 से 10 सुबह, फिर 12 से 2, फिर 3 से 4 ऐसे, एक दिन में 2 classes तो होती हैं, कभी कभी 4 classes भी होती हैं, तो आप लगा लो, अगर आप college खु बंचोगे और वहां से 4-5 बजे निकलोगे, ठीक है, तो अब मैं अपने course की बात करूँ, तो मेरा civil engineering का course है, हमारी class लगती है 6 दिन भाई, ठीक है, 6 दिन, Monday से Saturday, बाकी मेरे को 3-4 course ही पता है, जो मैंने आपको पहले बता है, उनकी 5 दिन लगती है, तो मेरे ख्याल से बाकी ठीक है, तो 6 दे, Saturday को टाइम बहुत जादा खराब होता है, कभी सुबे class होती है, कभी दोपैर में class होती है, तो अगर आप सोचो भी, आप weekend पर काम कर लोगे, तो हम तो weekend पर भी नहीं कर सकते है, हमारी Saturday class होती है, तो इससे difficulty क्या आती है, classes से, आप कहीं पर job apply करते हो, part time, तो आपका schedule ही match करता, आपकी class start होती है, मेरी start होती है, तीन बचे दोपैर को, ना दिन में काम करने लायक, ना रात में, तीन से नो तक होती है, है ना, तो ऐसे ही classes उपर नीचे होती है, आपकी सुबे से शाम तक class होगी, most probably, तो आपको रात में ही काम जाना पड़ेगा, night shift के लिए, ठीक है, तो और ये तो चलो classes की बात थी, भी 5-6 दिन class लगती है, अब मैं बताता हूँ आपको course के बारे में, course देखो मैंने जितने भी बागी course वालों से बात करी, सबके 5 है, ठीक है, मतलब सेट अपनी तरफ से course पकड़ा देता है, जैसे हमारा school में होता था भी Hindi, Punjabi, English, Social, Science, Math, जैसे आपको 6 किताबे पकड़ा दी है, आपको पढ़नी ही पढ़नी है, ऐसे सेट अपनी तरफ से 5 courses दे रखे हैं उन सबी को, तो उनको वो 5 करने पढ़ेंगे, बाकी option है, वो minimum 3 भी कर सकते हैं, पर उससे उनको नुकसान क्या होगा कि अगर मानलो वो 3 course ल भी चली जाएगी, ठीक है, तो 5 course है उनके और civil engineering वालों के लिए 6 course है, ठीक है, मैं पिछले 3 समेस्टरों से 6 course ले रहा हूँ, मेरी मर्जी है वैसे तो मैं 3 ले सकता हूँ, minimum, पर मैं नहीं लिया क्योंकि एक तो online है, benefit है, जितनी जल्दी खतम हो सके कर दो, बाकी अगर मैं क ले लेता हूँ, तो मेरे को अगले समेस्टर में ज्यादा लेने पड़ेंगे, अब देखो मेरा 3rd semester है, मैंने 6 course ले रखे है, अगले 4th semester में फिर से 6 पड़े है, अब अगर मैं इसमें मान लो 6 में से 4 ले लेता, तो 2 बच जाने थे, तो जातो अगले semester में मेरे को 8 course लेने ठीक है, आपको ये सब पता होना चाहिए, और आपको बता देता हूँ, भी सेट में काम बहुत जादा देते हैं, आपको daily quiz में लेगा, assignment भरी पड़े रहेंगे, 3-3, 4-4 assignment होगी, assignment, quiz, lab और group work project काफी कुछ, मतलब कि अगर आप सोचोगी, आप सुबे से शाम तक college जाओगे बहुत मुश्किल होगा, क्यूंकि आपको आके study करनी पड़ेगी, ठीक है, study करनी पड़ेगी, अगर आप नहीं पड़ोगे, तो आप fail हो जाओगे, मेरी class में हैं 2-3 बच्चे थे, जो 1-2 subject में fail होगे, उनको 17-1800 डॉलर देके फिर से वो course लेना पड़ा, 1-2 semester उनको और गाने पड़ेंगे, उनकी पड़ाई भी लंबी चली जाएगी, और उनको साथ में probation period पर भी डाल दिया है, probation होता है भी आप, अगर आपने फिर से ऐसा ही किया, तो 8 मन्त के लिए आपको college से निकाल देंगे, और आप student नहीं रहोगे, आपके काम करने में भी problem आएगी, आपको deport करने के लिए बोल देंगे, आप ऐसी को, तो study is very important if you are coming to sit, हाँ, आप 20 hours तक काम कर सकते हो, manage करके, ठीक है, पर अगर आप सोचो भी, आप 20 hours करोगे, और आपको cash पर भी काम चाहिए, तो फिर आप दोनों चीजे balance नहीं कर पाऊगे, मेरे ख्याल से, 98% है नहीं कर प पाऊगे, ठीक है, तो ये सारी main main चीजें थी, अब मैं आपको पताता हूँ भी किन students को यहाँ पर आना चाहिए, किन को नहीं आना चाहिए, देखो अगर तो आप India से loan लेके आ रहे हो, आप financially strong नहीं हो India में, ठीक है, और आपको इदर आके अपना loan भी उतारना है, अपनी fees भी खुद से निकाल ली है, तो आपके लिए सेट बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि अगर तो आपको loan बाद में उतारना है पड़ाई के बाद, फिर तो चलो ठीक है, और fees manage करनी 20R काम करके is not that much easy, 20R करके क्योंकि खर्चे बहुत ज़्यादा हैं यहाँ जो 100-800 की grocery आ जाती थी, वो भी अब 500-300 तक जाती है, ठीक है, 20R काम करके मन्त का आप 1100 डॉलरी बना पाते हो, उसमें से आपका 6700 खर्चा है, 3400 आप सेव कर पाओगे बड़ी मुश्किल से, 600 आपकी GAC, मतलब हर मन्त आपका लगालो की 1000 डॉलर तक सेव होगा, अगर आप 20R काम करते हो, ठीक है, तो 3.5 मन्त के बाद आपका स्मेस्टर खतम हो जाएगा, तो आप लगाओ कि एक स्मेस्टर खतम होने तक आप 4000 डॉलर तक सेव कर पाओगे, अगर आप खर्चे कम करते हो, कंजूसी से चलोगे, तो इंडिया से आप 2 स्मेस्टर की फीस दे के आओग तो मेरे पास सिर्फ 2 मन्त थे, जैन्वरी में फीस देनी थी 3rd स्मेस्टर की, तो डिफिकल्ट रहा मेरे लिए, पैसे एकठे नहीं कर पाया था, मैं इतनी एजी ली, तो अगर आप स्टार्टिंग में ही आजाओगे, मानलो आपका सब्तम्बर इंट एगा, आप स्मेस्टर 3-4 मन्त में खतम हो जाएगा, तो आप 3-4 जार ही सेव कर पाऊगे, 3-4 जार आपका कम पढ़ जाएगा, मतलब फीस जैसे तैसे हो जाएगी, अगर ड्रॉप बग्यारा मिल जाएगा, बीच में क्योंकि स्मेस्टर ब्रेक भी आती है, जैसे आपका स्मेस्टर ख सीखाना, एक तो एक्सल चलाना, क्योंकि एक एक्सल यहां पर बहुत यूज होता है, साइनमेंट में, मिरको नहीं आता था एक्सल चलाना, पर हम मैंने सीख लिया है, तो मिरको बहुत सारी मुश्किल लें का सामना करना पड़ा, एक्सल, माइक्रोसफट वर्ड और पावर यह तीन सॉफट्वेर हैं, जो आपको आने ही चाहिए, इनके बिना आप केनडा में स्टड़ी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सारा असाइनमेंट सिस्टम, एजुकेशन सिस्टम इनी के उपर बेस्ट है, तो आपको यह तीन जरूर सीख कर आने पड़ेंगे, अगर आप सेट म आ रहे हो, तो एक बात याद रखना कि आपको बाद में वैल्यू मिलेगी, क्योंकि अब मैं जहां पर भी जाता हूँ, अगर मैं बताता हूँ भी मैं सेट में पढ़ता हूँ, तो यही सुनने को मिलता है, कि बेरी गुड कॉलेज, रेपुटिटिव कॉलेज है, आगे जा से आगे लाइफ जाएगी, आपको सब कुछ दिखाता जाऊंगा, ठीक है, तो अगर आप बो वैली आना चाते हो, तो भी गुड कॉलेज है, उसमें अगर आपको काम थोड़ा जादा करना है, तो बो वैली इस बेस्ट, पर अगर आपको जादा काम नहीं करना है, आप 20-30 गंटे हफते में करके सैटिस्फाई हो, और आप पढ़ सकते हो, इंडिया में भी आप अच्छा खासा पढ़ लेते थे, तो सेट चूस कर लेना, बिल्कुल सही है कॉलेज, कोई बुरा नहीं है, सारे दूर-दूर से लोग यहीं पर हैं, और बहुत ही इंफ्रस्टुक्च ब्रॉड सेट का, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, हम तो नहीं सीख पाई, क्योंकि हमारे क्लासी ओनलाइन ही थी सारी, क्रोना बाबा की बज़र से, पर मैं सेट में जाकर देखकर आया हूँ, वहां पर लैब जो है, इतनी मतलब बड़िया बड़िया लैब है न, अगर आपको कॉलेज इन परसन होगा, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, एंड ऐसा कुछ आपको सीखने को मिलेगा न, जो आपको फ्यूचर में बहुत काम आएगा, ठीक है, तो ये था सारा कुछ बेसिकली जो मेरे दिमाग में आया सेट के बारे में, मैंने माग में जो जो चीज़ें ही मैंने आपको बता दी, so yeah, that's all for सेट, so आज की वीडियो यहीं तक, I hope आपको बहुत सारी इंफोमेशन मिली होगी, and अगर आप सेट में पढते हो, तो कमेंट कर देना, hi, I also study at सेट, so yeah, that's it, thanks for watching, do subscribe to my channel, and मिलते हैं आपको किसी और वीडियो मे बवाई